हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे एक नई वीडियो में, तरोताज़ा वीडियो में। आज हम लोग रिव्यू करने वाले हैं pulsar 160 एन, जो कि बिल्कुल नया फ्रेश मॉडल मेरे सामने आपके सामने देख सकते हो। यहाँ पर ब्लू कलर का जो बहुत ही नया pulsar 160 एन जो आप देख सकते हो, इसका मैं आज पूरा रिव्यू करने वाला हूँ। बहुत सारे स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करने वाला हूँ, क्या इसमें खूबियाँ हैं, क्या कमियाँ हैं, और बहुत सारे मैं आपके अच्छी चीज़ बताऊँगा। तो बने रहना वीडियो में लंबे समय तक और स्टार्ट करते हैं तब तक वीडियो को। तब तक आप ओवरऑल व्यू देख सकते हो। यहाँ पर गाड़ी काफ़ी हैवी और काफ़ी बोल्ड लुक में है। अगर आप इसके फ्रंट से आप लोग इसको देखते हो तो काफ़ी एक यामाहा का बाइक की तरह लुकिंग में आता है और बैक से भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे सिंगल सिलेंडर का चार स्ट्रोक वाला यहाँ पे गाड़ी है, जिसमें ऑयल कोल्ड आपको एफ I engine के साथ मिलता है। एक सौ चौंसठ सीसी का ये गाड़ी आपको बजाज बोलता है, जो कि मैक्सिमम टॉर्क या मैक्सिमम पावर बता दूं तो मैक्सिमम पावर 11.7 किलोवाट का इसमें maximum power at the rate 8050 RPM पे निकालता है। और मैक्सिमम टॉर्क जो कि चौदह पॉइंट पैंसठ नैनोमीटर 6750 आरपीएम पे। पाँच स्पीड वाले इसमें पाँच गियर बॉक्स वाले आते हैं गाड़ी में। और बाकी इसमें आपको ब्रेक्स के बारे में बता दूं तो यहाँ पर ब्रेक्स में आपको dual channel ABS N sixty में मिलता है, जो कि 300 सौ mm का डिस्क रहेगा उसमें। ये डुअल चैनल वाला है गाड़ी। और इसमें एक और मॉडल आता है जिसमें आपका सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा, जिसमें जो 280 मिलीमीटर का डिस्क रहेगा। इसका पीछे का रियर का मैं आपको डिस्क ब्रेक बता दूं तो 230 मिलीमीटर का आपको डिस्क मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसमें जो रियर में आपको जो डिस्क ब्रेक मिल रहा है एबीएस सिस्टम है। इस 160 में दो तरह के एबीएस आते हैं, single channel and dual channel. Wheel base की बात करूँ तो तेरह सौ अंठावन मीटर का इसमें आपको व्हील है। सीट हाइट की बात करूँ तो सात सौ पंचानवे मिलीमीटर का सीट हाइट राइडर है। ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पैंसठ मिलीमीटर है। गाड़ी का ओवरऑल जो डुअल चैनल वाला जो कर्व वेट है उसका एक सौ चौवन के जी है और सिंगल चैनल वाला जो आपका इसका वेट आता है वो एक सौ बावन के जी का वेट मिलता है। फ्यूल टैंक आपको चौदह लीटर का इसमें फ्यूल टैंक मिलता है। इलेक्ट्रिसिटी पीछे से आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी कूल और काफ़ी हैवी बोल्ड लुक में गाड़ी ने यहाँ पे लाया है, जो कि बिल्कुल आपको 160 जो पहले वाला गाड़ी आता था आर एस टाइप का उस तरीके से ही लग रहा है। लेकिन आगे का कंसोल में बहुत सारे चेंज किया जाता है। इसमें आपको मोबाइल का चार्जर मिलता है जो कि यूएसबी कनेक्टिविटी रहती है। टेल लैंप जो मिला गया है इसमें आपको बताता हूँ, आगे मैं दिखाऊंगा अभी। इसका जो टेल लैंप है वो एलईडी है विथ अ ग्लिटर पैटर्न, जो कि मतलब ब्लिंक बहुत अच्छा करता है। सीट भी बहुत ही कंफर्टेबल आपको मिलता है इस बाइक में, जो कि आप लोगे तो काफ़ी मतलब आप अच्छा फील करोगे, गाड़ी से खुश रहोगे। जो कि आप ये वीडियो देख रहे हो तो क्योंकि मेरे को आपको ये गाड़ी आपको पसंद आया होगा तो मैं आपको बता रहा हूँ ये गाड़ी अच्छा है। ओवरऑल जो व्यू मैं आपको दे रहा हूँ गाड़ी अच्छा है। इसमें आपको आप यहाँ पे देख सकते हो डिजिटल कंसोल आता है। हेडलैम्प के बारे में बात करूँ तो बी आई का functional LED projector headlamp with LED DRLs के साथ आपको इसमें मिलता है, जो कि मैं आपको ऑन करके भी दिखाने वाला हूँ। काफ़ी अच्छा लाइक। कंसोल फीचर्स के बारे में बात करेंगे तो इसमें आपको गियर इंडिकेटर, क्लॉक, आपको घड़ी मिलता है, इसमें फ्यूल इकोनॉमी बताता है एंड रेंज इंडिकेटर मिलता है, जो कि काफ़ी शानदार बात है।
और आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो कंसोल है वो काफ़ी बहुत ही हैवी है। फ्रंट जो आपको टायर के मैंने बता दूँ तो ये ट्यूबलेस टायर आती है फ्रंट में भी और रियर में भी, जो कि सौ बाई एक सौ सौ बाई अस्सी फ्रंट टायर आता है और सौ बाई सत्तर जो कि एक सौ तीस बाई सत्तर ट्यूबलेस आपका बैक टायर मिलता है। आपने मैंने टायर में आपका कंपनी में मैंने दिखाया था जो कि काफ़ी बेहतरीन था। यहाँ पर देख सकते हो ये गाड़ी का यहाँ पे टाइप सी का जो यूएसबी आपको मिल रहा है बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे चार्जिंग भी अच्छा स्पीड मिलता है आपको, मैक्सिमम दस वाट का आउटपुट मिल जाता है। ये कंसोल रहा जो कि LED tail lamp with glitter pattern के साथ यहाँ पे आता है कंसोल, और जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही शानदार है। और जब बाइक आप लोग ऑन करोगे ना तो आपको एक अलग सा फील आएगा, जो जिसमें आप लोग लग, लग, लगता है कि कोई हैवी इंजन स्टार्ट कर रहे हैं, तो वो बजाज ने काफ़ी अच्छा किया है। और इसका जो मैं एलईडी आपको जो डिस्प्ले के बारे में बात करूँ तो जो आगे का जो डिस्प्ले है वो काफ़ी अच्छा है। आपको उसमें आपको ओवर प्रोटेक्शन लगाना पड़ेगा जो कि आपको लगाना ही चाहिए। जो हम लोग फ़ोन में मोबाइल में लगाते हैं ना स्क्रीन गार्ड, उसी तरीके से आपको भी अपने आगे वाला डिस्प्ले में आपको स्क्रीन गार्ड लगाना पड़ेगा, नहीं तो फिर आपको इसमें स्क्रैचेस का भी चांस बन सकता है। जो कि देख सकते हो यहाँ पे आपको मैंने टेस्ट ड्राइव किया, जो यहाँ देख सकते हो ग्लिटर लाइट पे भी बहुत ही कूल है। लाइट का जो इफेक्ट आप देख रहे हो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ये आप मैंने दिन के रोशनी में यहाँ पे शूट किया था वीडियो को, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हो। जब मैं लाइट यहाँ पे ब्लिंक कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो ये यही है ग्रिल लैम्प हेडलाइट जो आपको दिखाया ना, वो ग्रिल के तरीके से निकलता है फोर्स, तो ये काफ़ी आपको इंप्रेशन कूल बनाता है। यहाँ पे देख सकते हो जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाया, साइड में आप थोड़ा सा वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं लास्ट में दो तीन एक ही यही वीडियो में मैं एक और बाइक के बारे में दिखाऊंगा जो कि इसी का सेम कलर होगा, जो कि केवल ब्लैक कलर का है, या काफ़ी Pulsar one N sixty one एक वन एन वन सिक्सटी जो कि आप देख सकते हो ये ब्लैक कलर का यहाँ पे मॉडल है, वो था जो कि ब्लू कलर का मॉडल था। तो इसमें काफ़ी सारे रेड भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, ब्लू रेड ब्लैक का तीन कलर का ऑप्शन आपको मिलता है इसमें, जो काफ़ी यूनिटी है, तीन ऑप्शन आपको इसमें मिलता है। और साथ ही मैं आपको जो बजाज ने नया वन पी वन फिफ्टी चलाया है वो भी मैं आपको थोड़ा सा ओवर वाइज लुक देने देने का कोशिश किया हूँ, तो आप वो भी देख सकते हो। गाड़ी काफ़ी दोनों में सिमिलैरिटी है, बस दस सीसी का आपको अंतर फ़र्क पड़ेगा। तो जो बंदा को मैं इसको सजेस्ट कर रहा हूँ वन सिक्सटी लेने के लिए, वो वन फिफ्टी की तरफ भी पी की तरफ जा सकता है, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, सेम चीज़ ही है, बस सीसी का दिक्कत है और कुछ कुछ बाकी सब कुछ सेम है। यहाँ पर जैसे देख सकते हो गाड़ी थोड़ा सा कॉम्पैक्ट लगता है वन फिफ्टी वन सिक्सटी के मुकाबले, लेकिन काफ़ी अच्छा है। आप वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब।